नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpsc with Naveen Saini में स्वागत है। विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे नदियाँ। नदियाँ की एक क्लास अपन ने कंप्लीट की, आज नदियों की सेकंड क्लास है। देखिए, हमने नदियों के तीन पार्ट लिए थे। कौन कौन से तीन पार्ट लिए थे? एक पार्ट लिया था अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ। कौन सी? अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ, ये नदियाँ। और इसके अलावा तीन पार्ट बनाए थे वाली नदियाँ। और एक अपन ने देखा था बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ। कौन सी? ये आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली। और एक था आपके आंतरिक प्रवाह की नदियाँ। कौन सी? आंतरिक प्रवाह की नदियाँ, आंतरिक प्रवाह की नदियाँ। और अपन ने पिछले वीडियो में क्या किया था, ये पार्ट पढ़े थे, थोड़ा बहुत नदियों का इंट्रोडक्शन लिया था, और उसके बाद में अपन आंतरिक प्रवाह की नदियों पर आए थे। और इसमें अपन ने एक घग्गर पढ़ी थी और एक पढ़ी थी कांतली, दो नदियों के बारे में पढ़ा था। अब पीछे बची साबी, काकनई, रूपनगढ़, मेंथा, खारी जो नदियां हैं, उन नदियों के बारे में आज अपन अध्ययन करेंगे। और इस वीडियो में जो आंतरिक प्रवाह की जो शेष नदियां हैं उनको क्या कर लेंगे अपन, कंप्लीट कर लेंगे। पहले ही मैंने बता दिया कि आपको नोट्स साथ में मैं बोल रहा हूँ, लिखो तो अच्छी बात है, वरना पीडीएफ टेलीग्राम पर डाली हुई है। टेलीग्राम का जो लिंक है वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। तो चलिए अब देखो आंतरिक प्रवाह की नदियां कौन कौन सी? घग्गर, कांतली, साबी, रूपारेल, काकनई, रूपनगढ़, मेंथा एंड खारी। तो घग्गर और कांतली के बारे में तो अपन ने पिछले वीडियो में पढ़ लिया था। थोड़ा सा ठंडा करो भाई, गर्मी है ज्यादा, ठीक है। तो घग्गर और कांतली के बारे में पढ़ लिया, आज अपन पढ़ेंगे साबी के बारे में। यहां से शुरू करेंगे साबी, रूपारेल, काकनई, रूपनगढ़, मेंथा और खारी, इनके बारे में अपन करेंगे अध्ययन, ठीक है। तो साबी नदी, साबी नदी के बारे में अपन पढ़ते हैं। साबी नदी कहां से निकलती है, सबसे पहले इसका उद्गम ले लेते हैं। तो साबी नदी है वो आपके निकलती है सेवर की पहाड़ियां जयपुर से। कहां से निकलती है इसका उद्गम? तो इसका जो उद्गम है यहां पे लिख देता हूं मैं, इसका उद्गम होता है सेवर की पहाड़ियां जयपुर, सेवर की पहाड़ियां जयपुर से इसका होता है उद्गम। अब आप बोलोगे कि सर इसका प्रवाह क्षेत्र कहाँ है, ये किस तरफ से किस तरफ बहती? तो देखो जैसे यहाँ से साबी की पहाड़ियां सेवर से निकलती है, ये जयपुर, जयपुर से जाती है अलवर, और अलवर से कहाँ चली जाती है? हरियाणा, हरियाणा चली जाती ये नदी। तो इसका जो प्रवाह क्षेत्र होगा, तो इसका प्रवाह क्षेत्र में आएगा आपका जयपुर एंड अलवर। कौन कौन आएंगे? एक जयपुर आएगा और एक आएगा आपका अलवर। आ गई बात समझ में? अब देखिए, अब जयपुर और अलवर में आप पूछोगे कि सर ये मेनली कहाँ बहती है, तो ये मुख्यतया अलवर की नदी है। मुख्यतया मुख्यतया ये कहाँ पर बहती है? अलवर में बहती है, ठीक है, मुख्यतया यहां पर बहती है।
अब देखिए, आ, थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं। इसके अलावा इसके बारे में एक चीज इंपॉर्टेंट है कि ये राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है जिसका उद्गम राजस्थान में होता है और ये हरियाणा जाती है, ठीक है ना। तो राजस्थान की एकमात्र नदी जो हरियाणा तक जाती है, तो ये भी इसमें लिख देते हैं नोट लगा के, राजस्थान की एकमात्र नदी, राजस्थान की एकमात्र नदी जो हरियाणा जाती है, कहां पर जाती है? हरियाणा जाती है, जो हरियाणा जाती है। आगे समझ, हरियाणा जाती है। अब इस चीज का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इससे आप अपने क्या बना सकते हो, नोट्स बना सकते हो। आई बात समझ में? तो ये चीज है। अब देखिए वापस पीछे चलते हैं। अपन ने अभी तक गग्गर कांतली पढ़ी हुई थी, अभी अपन ने पढ़ ली साबी। अब अपन पढ़ेंगे आगे, जैसे रूपारेल ले लो आप, चाहो तो काकनई ले लो, काकनई ले लेते हैं, ठीक है। रूपारेल बोलोगे आप, अपन रूपारेल ले लेंगे। तो इसके बारे में अपन देखते हैं। तो चलिए आगे नेक्स्ट देखिए, अगली नदी है काकनई नदी। काकनई नदी, काकनई नदी का अन्य नाम है आपका मसूरदी नदी, मसूरदी नदी भी कहते हैं इसको। इसका उद्गम कहां से होता है सबसे पहले वो देखेंगे। तो काकनई नदी है, इसका उद्गम होता है कोटड़ी गांव जैसलमेर से। कोटड़ी गांव जैसलमेर से इसका उद्गम होता है और इसके बाद में ये जाकर के बुझ झील में विलीन हो जाती है, ठीक है ना। बुझ झील में जाकर ये नदी गिरती है। अब मैं आपको बता दूं, ये आंतरिक प्रवाह की सबसे छोटी नदी है, ये बात इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, जैसे एक ऐसे डायग्राम बना लो नॉर्मल, ठीक है ना। जैसे यहाँ से ये होती है उत्पन्न, उद्गम स्रोत यहाँ से, यहाँ से निकलती है और यहाँ पर जैसे मान लो बुझ झील है, तो बुझ झील में ये क्या हो जाती है, विलीन हो जाती है। तो एक काम करते हैं, मैं पूरा लिख ही देता हूँ उद्गम। तो इसका उद्गम है कोटड़ी गांव जैसलमेर, उद्गम कोटड़ी गांव जैसलमेर, यहां से तो होता है इसका उद्गम, कोटड़ी गांव जैसलमेर, ठीक है, यहां से होता है इसका उद्गम। और ये बुझ झील में हो जाती है विलीन। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बुझ झील कहाँ है, तो बुझ झील में विलीन हो जाती है। और इसके बारे में एक नोट इंपॉर्टेंट है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये राजस्थान में आंतरिक प्रवाह तंत्र की सबसे छोटी नदी है। तो नोट लगा के लिखो, राजस्थान में आंतरिक प्रवाह की सबसे छोटी नदी, राजस्थान में आंतरिक प्रवाह की सबसे छोटी नदी, प्रवाह की सबसे छोटी नदी, प्रवाह की ये सबसे छोटी नदी है।
ये चीज इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये अपन ने काकनई नदी के बारे में भी पढ़ लिया, काकनई, मसूरदी नदी वगैरह, ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए वापस आते हैं, अपन ने कौन सी नदी पढ़ी? काकनई नदी पढ़ ली। अब अपन पढ़ेंगे इसमें रूपारेल नदी के बारे में। किसके बारे में अध्ययन करते हैं? रूपारेल के बारे में। उसके बाद एक एक करके रूपनगढ़, मेंता और खारी भी ले लेंगे। रूपारेल नदी, तो चलिए रूपारेल नदी लेते हैं। रूपारेल नदी, रूपारेल नदी को अन्य नामों में वरा नदी, रूपनाथ, जो रूपनारायण है वो बोला जाता है, वरा, लसावरी आदि नामों से भी जाना जाता है। तो रूपारेल, वरा, लसावरी और इसके अलावा इसको रूपनारायण, इन नामों से इस नदी को जाना जाता है, ठीक है। इसका उद्गम कहां से होता है? तो मैं बता दूं, उदयनाथ की पहाड़ियां अलवर से इसका क्या होता है? उद्गम। अलवर से ये भरतपुर आती है। भरतपुर में जो आपके मोती झील बांध है वो इसी नदी के किनारे, इसी नदी पर बना हुआ है मोती झील बांध। और मोती झील बांध से एक नहर निकालकर भरतपुर के किले के चारों तरफ जो वो खाई बनी हुई थी उसमें पानी डाला जाता था, ठीक है ना। तो वो नहर थी, उस नहर का नाम बहुत फेमस है, सुजान गंगा नहर। और इसके अलावा जो नौहा स्थल है भरतपुर, बहुत ही मतलब पुरातात्विक दृष्टि से, मतलब प्राचीन जैसे सभ्यता स्थल वगैरह होता है ना, वैसे पुरातात्विक स्थल है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि इसी रूपनगढ़ नदी के किनारे। तो इन चीज़ों को अपन यहाँ पर लिख लेंगे। तो उद्गम कहाँ से होता है? उद्गम होता है आपका उदयनाथ की पहाड़ियाँ अलवर, उदयनाथ की पहाड़ियाँ अलवर, नाथ की पहाड़ियाँ अलवर, अलवर और भरतपुर में ये बहती है अलवर। अब देखो यहां से इसका उद्गम होता है। ये अलवर से कहां आता है? परवा कहां है इसका? अलवर, अलवर से भरतपुर, अलवर और अलवर से आती है ये आपके अलवर से भरतपुर। अब देखिए अब इसमें होता क्या, जैसे ये अलवर है मान लो, अलवर से इस नदी से पानी आता है और भरतपुर में आता है। भरतपुर में क्या है, एक मोती झील बांध बना हुआ है भरतपुर में, जैसे यहां बना दूं, ये ये हो गया मोती झील बांध, तो मोती झील बांध है। अब मोती झील बांध में जो पानी आता है वो कौन सी नदी से आता है? इसी रूपारेल नदी से आता है, ठीक है। रूपारेल नदी से इस मोती झील बांध में पानी आता है और इस मोती झील से एक नहर निकाली गई है और ये नहर जो भरतपुर का जो किला है लोहागढ़, इस लोहागढ़ के चारों तरफ जो खाई है उसमें पानी इसी नहर के माध्यम से इसे सप्लाई किया जाता है, ठीक है ना। तो इसे क्या बोलते हैं?
इसे बोलते हैं आपके सुजान गंगा नहर, सुजान गंगा नहर। इससे ये पानी जाता है यहाँ तक, ठीक है ना। और इस सुजान गंगा नहर को ही भरतपुर की लाइफलाइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भरतपुर की लाइफलाइन। इसको भरतपुर की लाइफलाइन बोला जाता है। तो ये चीजें थी रूपारेल नदी के बारे में, ठीक है। बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है विद्यार्थियों। आगे बढ़ते हैं, रूपारेल नदी आ गई। अब अपन रूपनगढ़ नदी के बारे में मेनथा, खारी, उन नदियों के बारे में भी अपन अध्ययन करेंगे। तो चलिए फिर से आते हैं अपने जो पीछे लिस्ट बनाई हुई। अभी अपने रूपारेल नदी के बारे में भी देख लिया, साबी के बारे में देख लिया, काकनई के बारे में देख लिया, कांतली और घग्गर अपनी पहले से पढ़ी हुई। अब चलते हैं रूपनगढ़ नदी के बारे में, ठीक है ना, कि रूपनगढ़ नदी क्या है, कहाँ से इसका उद्गम होता है, ठीक है ना। तो देखिए रूपनगढ़ नदी, रूपनगढ़ जो नदी है इसका पहले नाम वगैरह लिख लेते हैं, यहाँ पे टाइटल डाल देते हैं, रूपनगढ़ नदी, रूपनगढ़ नदी। रूपनगढ़ नदी का जो उद्गम है वो अजमेर से होता है। अजमेर में कहां से होता है? सलेमाबाद अजमेर। सलेमाबाद अजमेर से रूपनगढ़ नदी का उद्गम होता है और इसी नदी के किनारे निम्बार्क संप्रदाय की जो पीठ है वो क्या है आपके इसी नदी के किनारे बनी हुई है, ठीक है ना। निम्बार्क संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है ना सलेमाबाद वगैरह, वो इसी नदी के किनारे बनी हुई है। तो यहां पर अपन ये चीज लिख देते हैं। तो सबसे पहले है इसका उद्गम। तो इसका उद्गम कहां से होता है? सलेमाबाद अजमेर। और देखिए निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ सलेमाबाद इसी संप्रदाय इसी नदी के किनारे। निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ की प्रमुख पीठ सलेमाबाद इसी नदी के किनारे है ना, इसी नदी के किनारे। इसके अलावा आप इसके बारे में क्या जानना पसंद करोगे? सांबर झील में दक्षिण से मिलने वाली ये एकमात्र नदी है, इस चीज का भी ध्यान रखना। सांबर झील में दक्षिण से मिलने वाली एकमात्र नदी, सांबर झील में दक्षिण से मिलने वाली एकमात्र नदी।
आगे बात समझ, सांभर झील में दक्षिण से मिलने वाली एकमात्र नदी ये है। कौन सी नदी? रूपनगढ़ नदी। याद रह जाएगा आपको, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट ले लो सभी लोग। चलिए अब अपन वापस आते हैं इस पर, देखते जाना है, पढ़ते जाना है। रूपनगढ़ नदी अपन ने पढ़ ली, अब पढ़ेंगे अपन मेंथा नदी के बारे में। मेंथा, मेंढा या मढ़ाई नदी भी कहते हैं। मनोहरपुरा की पहाड़ियां जयपुर से ये निकलती है, ठीक है। तो इसके बारे में अपन पढ़ेंगे। तो चलिए टाइटल लगा लेते हैं, ये लो, यहां पर लेते हैं मेंथा, मेंढा, मेढा और मडाई, ठीक है ना। ये नदी है, इसका उद्गम होता है आपका मनोहरपुरा की पहाड़ियां जयपुर से। उद्गम कहां से होता है? उद्गम है आपका मनोहरपुरा की पहाड़ियां जयपुर की पहाड़ियां जयपुर, यहां से तो होता है इसका उद्गम, ठीक है। अब ये भी सांभर झील में जाकर ही गिरती है, ठीक है ना, सांभर झील में विलीन होती है। अब सांभर झील है वो राजस्थान में आंतरिक प्रवाह तंत्र का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है, ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। राजस्थान में आंतरिक प्रवाह तंत्र का सबसे श्रेष्ठ उदाहरण, तंत्र का सबसे श्रेष्ठ उदाहरण है, सबसे श्रेष्ठ होगा, सबसे सर्वश्रेष्ठ नहीं होता है, सबसे श्रेष्ठ उदाहरण है, ठीक है। आगे बात समझ में, तो एक ये चीज भी है, तो इसका भी आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। तो मेंथा मेंढा, और सबसे ज्यादा जो लवण है वो यही नदी लेकर के जाती है। सांभर झील में सर्वाधिक जो लवण की जो पूर्ति करती है ना, वो यही नदी करती है, मेंथा या मेंढा। चलिए विद्यार्थियों बताइए किस प्रकार से आपको दिखाई दे रहा है वगैरह, कमेंट कर दीजिए। ओके चलो मैं लिख देता हूं यहां पर, सर्वाधिक सांभर झील में सर्वाधिक लवणता लाने वाली, सर्वाधिक लवणता अथवा खारेपन वाली नदी, लवणता लाने वाली नदी लवणता लाने वाली नदी वाली जो नदी है वो है आपकी नंबर एक ढूंढ और नंबर दो है आपकी मेंथा, ये दो। चलिए I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। ठीक है विद्यार्थियों, ले लीजिए आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सभी को इनको घुमाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेते रहना कंटिन्यूअसली, ठीक है ना। तो यहाँ से शुरुआत करना आप, यहाँ से सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका एक, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है आप सभी लोगों को, ठीक है। और उसके बाद में इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साबी आ गई। उसके बाद में काकनई मसूर दी ये आ गई। उसके बाद में ये रूपारेल, आप रोक रोक के वीडियो को स्क्रीनशॉट ले लेना। और उसके बाद में रूपनगढ़ नदी, और उसके बाद में मेंथा, मेंढा या मढ़ाई नदी। तो इसी के साथ ये जो आपकी आंतरिक प्रवाह की नदियां हैं वो यहीं पर क्या होती है, समाप्त होती है। अपन नेक्स्ट वीडियो में जो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं उसमें चंबल नदी से शुरुआत करेंगे और उसके बाद में लगातार अपन आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है विद्यार्थियों, तो आज की क्लास आपको किस प्रकार से लगी इसके बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर से ज़रूर बताइएगा और अपना जो कीमती फीडबैक है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से, अ, ज़रूर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।